JEE Main का ये क्वेश्चन मुझे काफ़ी अच्छा लगा। एक कंडक्टिंग वायर जिसका लेंथ एल है उसको 20% से बढ़ाया जा रहा है। तो मान लीजिए शुरुआत में लेंथ एल है, अब उसको 20% से बढ़ाया जा रहा है, तो एल डैश कितना हो जाएगा आपका, L plus L times twenty by hundred. अगर हम इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये आ जाएगा वन पॉइंट टू एल। और रेजिस्टेंस का <clears throat> जो रिलेशन होता है वो होता है इस तरीके से, लेंथ वर्सेस रेजिस्टेंस पे। आप इसको सॉल्व करेंगे तो आर बाई are dash की वैल्यू निकल के आ जाएगी कुछ, और आप क्या कर सकते हैं, जो न्यू रेजिस्टेंस है उसके लिए आप फॉर्मूला यूज कर सकते हैं, जो वैल्यू आपकी आएगी सॉल्व करिएगा। चूँकि शॉर्ट वीडियो में है तो हम लोग इतना समय इसमें वेस्ट नहीं करेंगे। ये आ जाएगा फोर्टी फोर परसेंट, है ना। तो ये आपका ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट है। काफ़ी अच्छा और ट्रिकी क्वेश्चन था, लेकिन ये भी एकदम Board Level का सवाल है, जो बोर्ड के बच्चे करते हैं उनके लिए। तो आपने ये सवाल सही किया है गलत, please let me know in the comment section. और ऐसे ही सवालों के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल.